दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि जो सीटेट आपका 2021 का होना है, उसके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आई है कि आपका सीटेट का एग्ज़ाम कब होगा, ऑनलाइन आवेदन कब से लिए जाएंगे। इसके लिए आज हम आपको बहुत ही बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं दोस्तों कि आपका ऑनलाइन आवेदन कब से प्रारंभ हो सकते हैं। ठीक, एक अभी अभी नोटिस आज निकल कर आई है, तो उसी नोटिस पर आज हम आपसे चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो आप लोग एकदम तैयार हो जाइए। आप ये जान लीजिए कि ऑनलाइन आवेदन की तिथि जो है जल्द ही जल्द घोषित की जाएगी। आप यहाँ आगे देख रहे हैं कि सीटेट सीटीईटी के लिए 20 जुलाई से शुरू हो सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। यानी कि अब ये न्यूज़पेपर की कटिंग सीधे एकदम आपको ले चल रही है कि सीटेट के लिए 20 जुलाई से आवेदन शुरू हो सकते हैं। ठीक, तो चलिए इस पे पूरी खबर क्या है आप आगे देख रहे हैं कि सीबीएसई की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 के लिए आवेदन की तैयारी पूरी कर ली गई है। तो दोस्तों, जैसे सीबीएसई, ये सीटेट का एग्ज़ाम जो है वो सीबीएसई कराती है और इसके लिए वह मीन्स 2021 के लिए वह एकदम अपनी तैयारी पूर्ण रूप से कर चुका है कि अब ऑनलाइन आवेदन जल्द से जल्द लिए जाएंगे। तो दोस्तों, हम सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि सीटेट के लिए अर्हता क्या होनी चाहिए, मीन्स आप एलिजिबल कैसे होंगे। आप यहाँ आगे देख रहे हैं कि जैसे यहाँ कह रहा है यह अर्हता है ज़रूरी। सीटेट का आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को सीनियर सेकेंडरी अथवा स्नातक परीक्षा 50% अंक के साथ पास होने और शिक्षक पात्रता परीक्षा प्रशिक्षण डीएलएड, बीटीसी इत्यादि में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स पूरा किया होना चाहिए। ये आपके लिए अर्हता होनी चाहिए सीटेट के लिए। ठीक, और सीटेट का जो प्रश्न पत्र एवं पाठ्यक्रम है इसके लिए आप बहुत अच्छी तरह से एकदम जानकारी रखते हैं, इसे हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, लेकिन फिर भी एक बार हम कोशिश करते हैं आपको समझाने की। इसमें दोस्तों प्रथम प्रश्न पत्र जो आपका है बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र, इसमें 30 प्रश्न होंगे और भाषा एक अनिवार्य होती है। जो आपकी भाषा एक है वह अनिवार्य होती है, ये भी 30 प्रश्न की होती है। और भाषा टू भी आपके लिए अनिवार्य है, इसमें भी 30 प्रश्न और गणित 30 प्रश्न, पर्यावरण अध्ययन से 30 प्रश्न पूछे जाएंगे। अब बात आती है द्वितीय प्रश्न पत्र की। मीन्स प्रथम प्रश्न पत्र आपका प्राइमरी लेवल का होता है और द्वितीय प्रश्न पत्र आपका जो है प्राइमरी से हायर सेकेंडरी तक होता है, मीन्स जूनियर लेवल का होता है। ठीक, बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र, इसमें भी 30 प्रश्न आते हैं। भाषा एक अनिवार्य, इसमें भी 30 प्रश्न, भाषा दो में अनिवार्य ये भी होता है आपके लिए 30 प्रश्न। गणित, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान साठ प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए अब इस पे पूरी खबर क्या है हम आपको बताते हैं। आगे देख रहे हैं आप, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सीटीईटी 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन 20 जुलाई से शुरू हो सकता है। सीबीएसई की वेबसाइट पर जल्द ही इसके लिए notification जारी किया जाएगा। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का इंतजार कर रहे अभ्यर्थी सीबीएसई की website H T T P means hyper text transfer protocol C TET dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कोरोना संक्रमण के कारण सीबीएसई की ओर से दो साल में दो बार होने वाली सीटेट 2020 में एक बार कराई जा सके। दोस्तों, आप एक बात बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि जो आपका सीटेट का एग्ज़ाम होता है वह वर्ष में दो बार होता है, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते 2020 में जो सीटेट का एग्ज़ाम दो बार होना था वह इसी परिस्थिति मीन्स कोरोना की भयावह स्थिति के कारण एक बार कराया जा सका है। लेकिन अब बात आती है कि 2021 की। दोस्तों, 2021 में भी एक ही बार सीटेट का मौका आपको मिलेगा, ये एकदम 100% सत्य है। आगे की खबर, एनसीटीई की ओर से सीटेट टीईटी आजीवन मान्य किए जाने के बाद इस बार सीटेट में आवेदकों की संख्या कम हो सकती है। एक खुशखबरी और आपके लिए कि जो सीटेट और टेट का एग्ज़ाम होता था अभी तक वो सात साल के लिए वैलिड था, लेकिन एनसीटीई ने इसके, इसे अब की बार से आजीवन घोषित कर दिया है। अगर आप अब की बार सीटेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर देते हैं तो यह मार्कशीट आपके लिए पूरे लाइफ टाइम के लिए अवेलेबल हो जाएगी, फिर आपको भविष्य में सीटेट में बैठने की ज़रूरत नहीं है। चलिए आगे क्या है, पहले सीटीईटी टेट मात्र सात वर्ष के लिए ही वैध था। अब अभ्यर्थी हर वर्ष परीक्षा में शामिल होते थे। सीबीएसई एवं राज्य सरकार के अधीन विद्यालयों में पढ़ाने के लिए सीईटी पा, सीटेट पास होना जरूरी है। राज्य की ओर से होने वाले शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट पास होने पर भी शिक्षक बन सकते हैं। एक चीज़ आप जानिए, सीटेट जो होता है वह आपका केंद्रीय लेवल का होता है, मीन्स सीटेट जो आपका केंद्रीय लेवल का और आपका जो यूपी टेट होता है वह राज्य लेवल के अधीन होता है। तो दोस्तों ये रही हमारी खबर। दोस्तों आज तबीयत थोड़ी सी ठीक न होने के कारण आवाज़ में हो सकता है प्रॉब्लम आपको हो सकती है, बट हमने पूरी तरह से ये कोशिश किया है कि आपको एकदम स्पष्ट तौर पर बताया जाए। तो दोस्तों ये अभी-अभी आपके लिए नई खुशखबरी है और हम आपसे ये उम्मीद करते हैं कि इसे आप अपने हर दोस्तों में शेयर ज़रूर करें ताकि 2021 में सीटेट में पार्टिसिपेट करने वाले हर प्रशिक्षु तक यह मेरी खबर पहुंच सके, वो अपने स्तर से तैयारी शुरू कर दे। तो न्यूज़ अगर पसंद आई है तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें और अपना कमेंट एक अवश्य डालें कमेंट बॉक्स में। थैंक्स, धन्यवाद।